इस वीडियो में tech Steps के मैं आपको बताने जा रहा हूं किस तरह आप Train की रनिंग स्टेटस को देख सकते हैं NTES app का यूज कर कर। NTES का फुल फॉर्म है दोस्तों नेशनल Train इंक्वायरी सिस्टम। इस ऐप की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, लिंक का यूज कर कर आप सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करना ना भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरे हर लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, मैं NTES app को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों ऐप ओपन हो चुका है, हम ऐप के होम स्क्रीन में हैं। ऐप के होम स्क्रीन में आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जिसमें आपको पहला ऑप्शन जो कि स्पॉट your train है, इस पर टैप करना है किसी भी Train की रनिंग स्टेटस देखने के लिए। तो दोस्तों spot your train option open हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले Train नंबर और नेम यहाँ पर लिखा हुआ है। आप Train के नंबर से या फिर Train का नाम यूज कर कर Train की रनिंग स्टेटस देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप Train का नंबर डालेंगे, अगर नंबर सही है तो उस Train का नाम आपको दिखा देगा और जिस स्टेशन से स्टार्ट हुई है उसके जस्ट नीचे दिखाएगा। जैसे दानापुर पुणे स्पेशल है तो यहाँ पर दानापुर दिखा देगा जहां से स्टार्ट हुई है Train. इस पर आप टैप करिए और जिस भी स्टेशन तक आप देखना चाहते हैं लाइव स्टेटस, जैसे मैं जबलपुर सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। और देखिए दोस्तों, मैं आज का देखना चाहता हूँ जो कि बारह जनवरी है, तो अगर आप किसी और दिन का देख रहे हैं तो यहाँ से डेट चेंज कर सकते हैं। और Train की रनिंग स्टेटस देखने के लिए शो स्टेटस का बटन है, इस पर आप टैप कर दीजिए। तो दोस्तों टैप करते ही आपको देखिए यहाँ पर प्लेटफॉर्म नंबर दिखाएगा और उसके बाद देखिए कितने बजे अराइव होने वाली है, यहाँ अराइवल दिखाएगा और कितना डिले है। यहाँ पर अभी कोई डिले नहीं है तो नो डिले दिखा रहा है। अगर जो भी डिले है तो यहाँ पर आपको डिले टाइम दिखाने लगेगा और यहाँ पर आपको डिपार्चर का भी टाइम दिखा रहा है और कोई डिले नहीं है यहाँ पर दिखा रहा है। उसके जस्ट नीचे देखिए दोस्तों नेक्स्ट स्टॉपेज भी दिखा रहा है जो कि मैहर है। देखिए दोस्तों यहाँ पर लास्ट अपडेटेड, लास्ट अपडेट कब हुआ है उसका टाइम भी दिखा रहा है। उसके नीचे देखिए एक बटन है जिसपे लिखा हुआ है शो फुल रनिंग, तो इस पर आप टैप कर दीजिए। तो दोस्तों जैसे ही आप शो फुल रनिंग पर टैप करेंगे तो Train अभी कहां पर चल रही है, Train का जो करंट स्टेटस है वो दिखाएगा। देखिए यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है डिपार्टेड फ्रॉम उनचेरा लिखा हुआ है, कितने बजे डिपार्ट हुई यानी वहां से निकली है वो दिखा रहा है। और अगला स्टेशन देखिए यहाँ मैहर दिखा रहा है। मैं ऊपर स्क्रॉल करता हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं Train कौन कौन से स्टेशन कितने कितने बजे पहुंची और कितना डिले हुआ है Train को, ये सारी चीजें यहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप NTES app के स्पॉट your train के फीचर का यूज कर कर अपने Train की रनिंग स्टेटस देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको समझ में आया होगा किस तरह NTES app का यूज कर कर आप अपने Train की रनिंग स्टेटस चेक कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।